डियर स्टूडेंट्स, Class 7 का ये हिंदी चैप्टर हमारे पास है नीति के दोहे, और ये पुराने बुक में चैप्टर 18 में दिया हुआ था, इस बार जो है चैप्टर 15 में दिया हुआ है। यहाँ पे नीति के दोहे दिया हुआ है। इसमें दोहा का जो अर्थ है वो मैंने पहले ही वीडियो बनाया हुआ है ओल्ड वीडियो में, जहाँ पे आपको कम्प्लीटली जितने भी दोहे हैं इसमें उन सभी का अर्थ जो है मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर आप जानना चाहते हैं तो आप वहाँ पे ओल्ड वीडियो में जाकर देख सकते हैं और इसके अर्थ को समझ सकते हैं। इसके अलावा उसमें लिखित क्वेश्चन जो अभी आप लोगों के बुक में दिया हुआ है तो उसका लिखित क्वेश्चन जो है उसका Solution आपको वहाँ पे मिल जाएगा। इस बार जो बुक न्यू आया हुआ है उसमें मौखिक क्वेश्चन ऐड कर दिया गया है, जो कि पिछले बार नहीं था, तो मौखिक क्वेश्चन ऐड कर दिया गया है, वो डिफरेंट क्वेश्चन है और उस वीडियो में आपको वहाँ पे नहीं मिल पाएगा। तो इसीलिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ ताकि आप लोगों को जो मौखिक क्वेश्चन दिया गया है उसका आंसर आपको मिल जाए, उसका Solution आपको मिल जाए। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि मौखिक क्वेश्चन क्या है और लिखित क्वेश्चन क्या था। यहाँ पे देख सकते हैं एक स्टूडेंट के द्वारा मुझे ये पिक्चर मिला हुआ है। इसमें यहाँ पे इसका शब्दार्थ दिया हुआ है इस चैप्टर का, और आगे वर्तनी बोध दिया हुआ है, और उसके बाद जो है अभ्यास मौखिक क्वेश्चन दिया हुआ है। इसमें 4 क्वेश्चन दिए हुए हैं जो पिछले ओल्ड बुक में नहीं था, ये क्वेश्चन पिछले बुक में नहीं था, और इसी का आंसर मैं आप लोगों को यहाँ पे कंप्लीट कर दे रहा हूँ। चलिए मैं, हम लोग देखते हैं यहाँ पे लिखित क्वेश्चन जो है वो क्या था। यहाँ देख सकते हैं ये लिखित क्वेश्चन है, और लिखित क्वेश्चन कंप्लीटली आपको यहाँ पे दिया हुआ है उत्तम प्रकृति के लोगों पर कुसंग का प्रभाव नहीं पड़ता। तो मौखिक क्वेश्चन का फर्स्ट नंबर का जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसका आंसर यही हो जाएगा। और यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन दिए हुए हैं तो सभी का आंसर आपको ओल्ड वीडियो में मिल जाएगा, आप वहाँ पे जाकर इसका Solution देख सकते हैं। और ये जो क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे भाव दर्शाने के लिए जो कहा गया है, ये क्वेश्चन का भी आंसर आपको ओल्ड वीडियो में सॉल्व किया हुआ है, तो वहाँ से आप उसका Solution ले सकते हैं। और कुछ भी क्वेश्चन इसमें एक्स्ट्रा जो व्याकरण से संबंधित हो वो जो दिया हुआ है उसमें कई तरह के क्वेश्चन बनाए गए हैं, उसमें भी कंप्लीट किया गया है, तो वहाँ से आप हेल्प ले सकते हैं। चलिए मैं आप लोगों को मौखिक क्वेश्चन जो कंप्लीट नहीं है उसका मैं आप लोगों को Solution करवा देता हूँ। चैप्टर 15 का मौखिक प्रश्न का आंसर यहाँ पे है। मौखिक प्रश्न, कुसंग का प्रभाव किस प्रकार के लोगों पर नहीं पड़ता। तो मौखिक प्रश्न में क्या होता है, उसका आंसर जो होता है शॉर्ट होता है, छोटा होता है, उसमें ज़्यादा लंबा आंसर देने का नहीं रहता। उस अनुसार से मैंने इसका आंसर छोटा दिया हुआ है। उत्तम प्रकृति के लोगों पर कुसंग का प्रभाव नहीं पड़ता। रहीम जी किसका तिरस्कार न करने के लिए कहते हैं? रहीम कहते हैं कि बड़े लोगों को देखकर छोटे और साधारण लोगों का तिरस्कार नहीं करना चाहिए। कौन अपनी प्रशंसा स्वयं नहीं करते हैं? ज्ञानी लोग अपनी प्रशंसा स्वयं नहीं करते हैं। रहीम जी के अनुसार मनुष्य को प्रभु का सिमरन कब करना चाहिए? रहीम जी के अनुसार मनुष्य को प्रभु का सिमरन सुख में करना चाहिए। कहा गया है कि सुख में दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे न कोई, जो सुख में सुमिरन करे तो दुख काहे को होए। तो सुख के समय हम ईश्वर को भूल जाते हैं, अपने सुख में ही मगन हो जाते हैं, और जब दुख पड़ता है तब हम ईश्वर को याद करते हैं। अगर सुख के समय में भी हम ईश्वर को याद करें तो फिर हमें दुख आएगा ही नहीं। इसीलिए सुख में ही हमें ईश्वर को याद करना चाहिए। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह कंप्लीट हो गया है। अगर हमारा वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होता है, आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसके नेक्स्ट चैप्टर को सॉल्व करने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे।